नमस्कार, मैं विपिन Bansal, Vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर आपको Vastu Shastra की जानकारी देंगे। आज जिस विषय पर चर्चा करेंगे वो है West Facing shop, यानी पश्चिम मुखी दुकान। आपकी अपनी पश्चिम मुखी दुकान है और आपके यहाँ काम नहीं है तो कहीं ना कहीं हो सकता है आपकी जो एंट्रेंस है वो सही दिशा की नहीं है, क्योंकि मैंने बहुत सारी जगह देखा है जहाँ पश्चिम मुखी दुकान होती है और गलत दिशा की एंट्रेंस होती है, वहाँ पर पहली बात तो वर्किंग होती नहीं है, होती है तो प्रॉफिट में नहीं रहते। इसी के साथ अगर एंट्रेंस गलत हो जाती है और ओनर की सीटिंग भी गलत दिशा में बन जाती है तो वो व्यक्ति अपने आप में परेशान रहता है, डिस्टर्ब रहता है। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है West Facing दुकान की एंट्रेंस। जिन लोगों की दुकान West Facing है और उनकी अपनी एंट्रेंस सही दिशा में है, उन दुकानों में हमेशा वर्किंग अच्छी रहती है, वो लोग हमेशा प्रॉफिट में रहते हैं। अब आप अपने आसपास में नोट करिए, आपके सामने सारे रिजल्ट क्लियर आ जाएंगे, क्योंकि मैं हमेशा बड़े साधारण तरीके से आप लोगों को Vastu Shastra की जानकारी देता रहता हूं और आज भी बड़े साधारण तरीके से जानकारी दूंगा, क्योंकि आप मार्केट में बैठे हैं तो आपकी लाइन में यदि आपकी West Facing दुकान है तो आपकी लाइन में 10, 20, 25, 30, 50 दुकानें होंगी। आप उन दुकानों को देखिए जिनकी एंट्रेंस South-west के भाग से है, यानी आपका फ्रंट West Facing है और एंट्रेंस South-west के भाग से है। ऐसी दुकानों में वर्किंग कम होगी और जो वर्किंग होगी तो उसका ऑनर भी डिस्टर्ब रहेगा। आप अपनी दुकान को देखिए, यदि आपकी एंट्रेंस South-west से है, यहाँ से आपकी एंट्रेंस है और आप यहाँ पर North-West में बैठे हैं और आपका यहाँ पर काउंटर बना हुआ है, जो आपकी एंट्रेंस है, इस एंट्रेंस से आने वाला ग्राहक संतुष्ट होकर नहीं जाता। आता तो बहुत कुछ सोच के है, लेकिन सामान पहली बात तो लेके नहीं जाता, जो लेके जाता है उसमें भी आपको प्रॉफिट देकर नहीं जाता। और जो आपकी अपनी जो सीटिंग है, ये सीटिंग भी ज़्यादा अच्छी नहीं है, इसके कारण भी आप डिस्टर्ब रहते हैं। आप अपनी लाइन में जितनी भी दुकानें हैं उन सभी को चेक कीजिए, जिनकी एंट्रेंस नॉर्थ वेस्ट से वेस्ट के बीच में है या सेंटर की एंट्रेंस है और उसका ऑनर साउथ वेस्ट में बैठा है, उस दुकान के अंदर वर्किंग हमेशा अच्छी रहती है। जब आप अपने एरिया में चेक करेंगे, अपनी मार्केट में चेक करेंगे, अपनी लाइन वालों को चेक करेंगे, तो आपके सामने ये प्रैक्टिकल क्लियर हो जाएगा कि इन दुकानों में वर्किंग क्यों है और आपकी दुकान में वर्किंग क्यों नहीं है। क्योंकि जो एंट्रेंस साउथ वेस्ट की बनती है ये हमेशा नुकसान की रहती है, प्रॉफिट कभी भी नहीं देकर जाती। प्रॉफिट आ भी जाता है तो वो पैसा कहीं ना कहीं आपका गलत जगह खर्च हो जाता है। हमेशा पैसे के लिए परेशानी बनी रहती है, इसलिए कभी भी साउथ वेस्ट की एंट्रेंस नहीं होनी चाहिए। बहुत सारी जगह ये भी देखा जाता है कि अपनी दुकान से बाहर जो आपकी सड़क है, मार्केट की जो रोड है, उसमें लगभग दो से ढाई फुट का प्लेटफॉर्म बाहर की ओर निकाल लिया जाता है और उसी एरिया में स्टेप बना दिए जाते हैं। जैसे यहाँ पर प्लेटफॉर्म बना दिया गया है और ये आपके दो स्टेप बन जाते हैं। यहाँ से आप अपनी दुकान में आते हैं तो इसके कारण भी आपकी दुकान का साउथ वेस्ट का भाग नीचा हो जाता है। इसके कारण भी ग्राहक नहीं आता, प्रॉफिट नहीं आता। आपको लगता है कि आपकी एंट्रेंस यहाँ पर है और मार्केट में आपने देखा जिनकी एंट्रेंस यहाँ पर है यानी नॉर्थ वेस्ट की ओर है, उनके यहाँ प्रॉफिट बढ़िया आता है। तो आप भी अपनी एंट्रेंस नॉर्थ वेस्ट कोने से करें। आपकी दुकान की चौड़ाई ज़्यादा है तो आप अपनी एंट्रेंस वेस्ट सेंटर से भी करेंगे तो आपको रिजल्ट बेहतर मिलेंगे। आप करके देखिए, रिजल्ट बहुत बढ़िया ज़रूर मिलेंगे। इसी के साथ आपको एक काम और करना है, जो आपका शटर है, शटर पर वाइट कलर का पेंट करना है और अपनी जो सीटिंग है वो साउथ वेस्ट में लेकर आनी है। ऐसा करने से आपकी दुकान में प्रॉफिट आ जाएगा। जो काम आप कर रहे हैं, आपका काम चाहे किसी भी चीज़ का है, जो भी कर रहे हैं, उसमें आपको प्रॉफिट मिलना शुरू हो जाएगा। इसी के साथ साथ आप एक काम और कीजिएगा, आप अपनी दुकान के साउथ ईस्ट के कोने में ईस्ट की दीवार पर एक जीरो वाट का हरे रंग का बल्ब लगाएं। सुबह से लेकर शाम तक वो बल्ब आपका चलना चाहिए। ये काम करेंगे तो आपको रिजल्ट बेहतर मिल जाएंगे, आपकी दुकान में वर्किंग अच्छी आनी शुरू हो जाएगी, आप प्रॉफिट में आ जाएंगे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नई जानकारी के साथ चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।